नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज देख रहे थे जनरल स्टडीज़ के, जो कि आपके बीपीएससी के असिस्टेंट इंजीनियर के प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। तो इसके पहले हमने इसका चार पार्ट ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप लोग सारे वीडियोस को देख सकते हैं। और देखिए आपका जैसे दो, दो हज़ार नाइनटीन की जो वैकेंसी थी असिस्टेंट इंजीनियर की, तो इसकी जो एग्जाम डेट है वो रिलीज़ कर दी गई है, तो आप लोग तैयारी में लग जाइए। जिन्होंने भी अप्लाई किया था, हम भी कोशिश करेंगे कि आपको जो है लेक्चर्स प्रोवाइड करेंगे नॉन टेक्निकल पार्ट का। और इसमें देखिए जो सिलेबस है, यानी कि जो एग्जाम पैटर्न आपका वो सिलेबस क्या है, तो इसके रिगार्डिंग हमने एक वीडियो ऑलरेडी हमने बना दिया है, तो आप लोग उसको देख सकते हैं। आपको भी उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। और आप जानते हैं कि इसमें जो आपका जैसे नॉन टेक्निकल में आपका ती, तीन पेपर आपका है, एक पेपर आपका जैसे कि हिंदी और दूसरा इंग्लिश है और तीसरा आपका जनरल स्टडीज़ का है, जिसमें कि हिंदी और इंग्लिश जो है तो वो सिर्फ आपका क्वालिफाइंग नेचर का है। तो जनरल स्टडी जो मेजर पोर्शन आपका है जो हंड्रेड मार्क्स का है, तो उसमें आपको अच्छा करना होगा। तो उसमें जो है हम आपको हेल्प करेंगे, उसमें जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे तो वो आपको हम प्रोवाइड करेंगे आने वाले दिनों में। और साथ में जो जनरल स्टडीज़ को प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन पूछे गए थे, तो ये भी सीरीज आपका कंटिन्यू चलता रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम लोग ये वाला पार्ट देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए फोर्टी वन नंबर का क्वेश्चन है। फोर्टी क्वेश्चन हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिए थे पार्ट फोर तक। तो क्वेश्चन देखिए कि the first women IPS officer of India is, तो पहले प्रथम भारतीय महिला जो आईपीएस ऑफिसर बनी थी वो कौन है इंडिया की? तो इसका देखिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी किरण बेदी हो जाएगा। तो किरण बेदी जो है तो ये एक retire Indian police service officer थी और ये एक सोशल एक्टिविटीज भी है और फॉर्मर ये टेनिस प्लेयर भी ये रह चुकी है और साथ साथ में ये पॉलिटिशियंस भी है, जो कि अभी ये पुडुचेरी के लेफ्टिनेंट गवर्नर है। तो ये सब भी फैक्ट आप लोग जो है याद रखना। और देखिए ये जो है नाइनटीन सेवेंटी फाइव में ये इंडियन पुलिस सर्विस की जो पोस्ट थी, तो इन्होंने वहाँ करियर जो है नाइनटीन सेवेंटी फाइव से इसने, इन्होंने स्टार्ट किया हुआ था। फिर नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपका ये करंट अफेयर से रिलेटेड है, जो क्वेश्चन आपका ये पूछे गए थे, जो भी जिस समय भी ये एग्जाम आपका हुआ था उस समय की है ये। तो क्वेश्चन था कि the magnetic levitation train of which country set a world record of six hundred three kilometre per hour. तो देखिए ये एक टाइप का मैग्नेटिक लेविएशन जो ट्रेन्स होते हैं, तो ये सबसे कि अब जानते हैं कि ये बुलेट ट्रेन्स होते हैं जो कि फास्टेस्ट ट्रेन के श्रेणी में आते हैं। तो ये जापानीज़ की एक ट्रेन थी मैग्नेटिक लेविएशन ट्रेन, जिसने अपना खुद का ही पिछला जो वर्ल्ड रिकॉर्ड था स्पीड के मामले में अपना रिकॉर्ड तोड़ा था। तो जब ये ट्रायल के दौरान, यानी कि जब इसको रन किया जा रहा था टेस्ट के दौरान, तो ये जो है छः, छः सौ तीन किलोमीटर पर आवर की स्पीड जो है ये टच कर गई थी। और ये हुआ था माउंट फूजी पे, जो कि ये जापान में ये स्थित है। तो ये क-, जैसे कि कौन से कंट्री का ये मैग्नेटिक लेविएशन ट्रेन थी, तो ये जापान की थी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका हो जाएगा। तो देखिए करंट अफेयर से जो भी इम्पोर्टेंट, अ, जो भी टॉपिक्स हैं आपके, जैसे आपका नेशनल इशू इंटरनेशनल इशू के, तो उनसे आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये चीज़ आपको हम करंट अफेयर प्रोवाइड कर देंगे, आपको इसी एग्जाम से रिलेटेड रहेगा आपका, जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो एग्जाम से पहले आपको हम दस दिन पहले या फिर दो तीन दिन में ही आपको जो है हम प्रोवाइड कर देंगे। और आप जानते हैं कि एग्जाम डेट आपका जुलाई में होने वाला है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि fourteenth United Nation Congress on Crime Prevention and Criminal Justice will be held in 2020 in. तो ये भी आपका करंट अफेयर का ही टॉपिक था। तो इससे रिलेटेड देखिए जो United Nation Congress on Crime Prevention and and Criminal Justice जो है, तो ये एक यूनाइटेड यूनाइटेड नेशंस के द्वारा स्पॉन्सर किया गया एक कांग्रेस है, जो कि इन सारे टॉपिक्स पे जो है ये यहाँ पे जैसे कि डिस्कस किए जाते हैं, जैसे कि क्राइम हो गया, crime prevention and criminal justice हो गया, और ये जो है तो हर एक पाँच साल में ऑर्गेनाइज की जाती है ये कांग्रेस जो है। तो इसका देखिए ऑर्गेनाइजेशन जो है तो ये United Nations Office on Drugs and Crime के द्वारा ये की जाती है। और इसमें देखिए यूनाइटेड नेशंस के जितने भी मेंबर स्टेट्स हैं, इसके अलावा जो भी ऑब्जर्वर्स या फिर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन या फिर जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस है, तो ये सारे जो होते हैं इसमें पार्टिसिपेंट्स होते हैं। तो ये देखिए एनुअली नहीं, ये पाँच साल में एक बार होती है इसकी जो जैसे कि मीटिंग जो बैठक होती है इसकी। तो ये देखिए सबसे पहले पहला जो फर्स्ट कांग्रेस जो इसकी ऑर्गेनाइज की गई थी तो वो 1955 में की गई थी, और उस समय जो होस्ट सिटी था तो वो जिनेवा के स्विट्जरलैंड में, स्विट्जरलैंड के जिनेवा में ये किया गया था। और उसके बाद देखिए जो प्रीवियस के जो लेटेस्ट में जो हुआ था तो वो थर्टींथ कांग्रेस हुई थी, जो कि 2015 में ऑर्गेनाइज की गई थी, कतर में की गई थी। और इसके बाद देखिए जो फोर्टीन्थ जो कांग्रेस था जो कि ऑर्गेनाइज होना था 2020 में, तो ये जो है पोस्टपोन कर दिया गया है, और ये जापान में जैसे कि ऑर्गेनाइज होनी थी, और आप जानते हैं कोरोना वायरस का प्रकोप जो है पूरे वर्ल्ड वाइड अभी देखी जा रही है, तो इसके चलते जो है इसको पोस्टपोन कर दिया गया है by General Assembly due to COVID nineteen pandemic के चलते। तो ये कहाँ पे जैसे ऑर्गेनाइज होने का इसका शेड्यूल था, तो ये जैसे कि इसका अब जापान में ये होने थी, लेकिन ये क्या है कि अब इसको पोस्टपोन कर दिया गया है। तो उस समय करंट अफेयर में था तो ये इसलिए राइट आंसर इसका डी होता है, लेकिन इसको जो है पोस्टपोन कर दी गई है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि in the banking the full form of RTGS is, तो इसमें आपसे आरटीजीएस की फुल फॉर्म पूछी जा रही है। तो देखिए जो आरटीजीएस है तो इसका फुल फॉर्म होता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। तो इसका देखिए राइट आंसर आपका इसमें कौन आपका हो जाएगा, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट जो है ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ है, तो राइट आंसर ऑप्शन सी इसका हो जाएगा। अब देखिए जो रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट है, इसके अलावा एक और होता है एनईएफटी का, तो इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। तो ये जो है ये सारे इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट सिस्टम है जो कि कोई भी इंडिविजुअल्स को दो बैंकों के बीच जो है फंड्स को ट्रांसफ़र करने में हेल्प करती है। तो ऑनलाइन पेमेंट जो आप करते हैं तो वो उसी से रिलेटेड ये आपका है, जैसे कि ऑनलाइन ट्रांसफ़र करना पेमेंट का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि Swachh Bharat Mission was started on, तो स्वच्छ भारत मिशन जो है तो ये कब स्टार्ट की गई थी? तो देखिए जो स्वच्छ भारत मिशन जो है तो ये सेकेंड अक्टूबर 2014 को ये की गई थी। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। तो देखिए जो स्वच्छ भारत मिशन जो है तो ये एक, एक स्वच्छ भारत अभियान था जिसके तहत जो है ये एक नेशन वाइड कैंपेन चलाया गया था, जिसमें कि जितने भी ओपन डिफिकेशन फ्री है, चाहे वो कंट्री वाइड के कहीं भी कोई भी रीजन्स हो, रूरल हो या अर्बन एरियाज हो, तो हर एक जगह पे ओपन डिफिकेशन फ्री करना, इसके अलावा जो सॉलिड वेस्ट का जो मैनेजमेंट था तो इसको इम्प्रूवमेंट करना, तो ये इसके मेजर जो मकसद थे इसके करने के लिए। तो ये जो अभियान था तो ये दो हज़ार से लेकर 2019 के बीच में ये चला था। तो स्टार्टिंग कब हुआ था? तो ये सेकेंड अक्टूबर 2015 को की गई थी। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? आपको ऑप्शन बी हो जाएगा। तो ये डेट भी आप लोग याद रखना, ये क्वेश्चन आपसे नेक्स्ट भी पूछा जा सकता है और आगे भी पूछे भी जा सकते हैं इससे रिलेटेड। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि the supersonic jet planes fly in which of the following layers of the earth's atmosphere. तो अर्थ के कौन से एटमॉस कौन से लेयर जो हैं उसके एटमॉस्फेयर के, जहाँ पे जो सुपरसोनिक जो जेट होते हैं तो वो फ्लाई करती है। तो इसका देखिए राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी स्ट्रेटोस्फेयर हो जाएगा। तो जितने भी कमर्शियल जेट एयरक्राफ्ट जो होते हैं तो वो स्ट्रेटोस्फेयर के लोअर रीजन में जो रहते हैं तो वहीं पे जो है वो फ्लाई करते हैं। तो देखिए इसके पीछे ये रीजन्स होती है क्योंकि देखिए जो नीचे का जो ट्रोपोस सबसे पहला जो लेयर होता है जिसको हम लोग ट्रोपोस्फेयर बोलते हैं, तो यहाँ पे जो है बहुत सारे वेदर रिलेटेड फिनोमिना होते हैं, जैसे कि क्लाउड का फॉर्मेशन होना। इसके अलावा जो वाटर वेपर रहते हैं तो वो सारे प्रेजेंस रहते हैं, तो इसके चलते जो है बहुत सारे डिस्टर्बेंस हो सकते हैं। तो इसी के चलते जो उन्हीं डिस्टर्बेंस को अवॉइड करने के लिए जितने भी कमर्शियल जेट एयरक्राफ्ट होते हैं तो वो जो है स्ट्रेटोस्फेयर के लोअर रीजन में फ्लाई करते हैं। और जो स्ट्रेटोस्फेयर जो रीजन होता है तो वो जो है बहुत ही सूखा हुआ रहता है और वहाँ पे जो एयर जो प्रेजेंट रहती है तो उसमें जो है नमी बहुत ही कम रहती है, यानी कि वाटर वेपर जो रहते हैं तो वो बहुत ही लिटिल रहते हैं वहाँ पे। तो यही सारे जो मेजर रीजन्स है कि जिसके चलते जो है कमर्शियल जेट जो रहते हैं वो स्ट्रेटोस्फेयर रीजन में, यानी कि जो लोअर पार्ट होते हैं उसका वहाँ पे फ्लाई करते हैं। और आप जानते हैं कि जैसे अर्थ के जितने भी यानी कि जो एटमॉस्फेयर के जितने भी लेयर्स है तो सबसे नीचे वाला जो लेयर होता है जिसको हम लोग ट्रोपोस्फेयर बोलते हैं हम लोग, और इसी रीजन में जो है मेजरली जो वेदर रिलेटेड फिनोमिना होते हैं, क्लाउड का फॉर्मेशन, फॉग का फॉर्मेशन हो गया, इसके अलावा जो मिस्ट होता है, तो ये सारे जितने भी फिनोमिना होते हैं तो ये इसी रीजन में होते हैं। यानी कि यहाँ पे जैसे बारिश होना या क्लाउड का फॉर्मेशन होना तो इसका कोई असर नहीं पड़ता क्योंकि प्लेन जो है तो वो ऊपर उड़ते हैं स्ट्रेटोस्फेयर रीजन में, जो कि ये पूरी तरह से वेदर रिलेटेड फिनोमिना से ये बाधित नहीं रहती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि consumption of water with high concentration of arsenic leads to, यानी कि जब हम लोग वाटर को जब कंजप्शन करते हैं जिसमें कि आर्सेनिक की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है तो उससे क्या होती है। तो देखिए अगर आर्सेनिक की मात्रा जो अगर ड्रिंकिंग वाटर में अगर वो बहुत ज़्यादा एक्सपोजर हो जाता है तो इसके चलते जो है एक ब्लड वेसल्स के डिजीज़ होती है, जिससे क्या होता है इसमें कि जो फूड जो होता है तो वो ब्लैक कलर का होता है, तो इससे डिजीज़ जो होता है तो वह है ब्लैक फूड डिजीज़। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका हो जाएगा। इसके अलावा देखिए इसमें और भी आपका जैसे दिया हुआ मीनामाटा डिजीज़ है, तो मीनामाटा डिजीज़ जो है तो ये एक न्यूरोलॉजिकल ये एक सिंड्रोम है जो कि मरकरी के सीवियर पॉइजनिंग के चलते होती है। इसके अलावा जैसे आपका इसमें ब्लू बेबी सिंड्रोम जो आपका दिया हुआ है तो ये एक ऐसा कंडीशन होता है कि जिसमें जो बेबी के जो स्किन्स होते हैं तो वो ब्लू कलर के हो जाते हैं, तो ये जो है एक्सेस ऑफ नाइट्रेट के चलते होती है। और वहीं पे देखिए जो आपका इसमें इटाई इटाई डिजीज जो आपका इसमें दिया हुआ है तो ये भी एक तरीके का एक हेल्थ हजार्ड है जो कि कैडमियम के चलते इंड्यूस होने के चलते ये होती है। तो ये सारे जितने भी आपके और भी दिए गए हैं तो ये भी आप लोग याद रखना।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए the first state implementing fully organic farming practices in India is. तो कौन सा पहला स्टेट है कि जो पूरी पूरी तरीके से ऑर्गेनिक फार्मिंग प्रैक्टिसेस को जो है ये इम्प्लीमेंट किया हुआ है? तो इसका देखिए राइट आंसर हो जाएगा सिक्किम हो जाएगा। तो 2003 में जो है सिक्किम ने डिसाइड किया था कि ये जो है पूरे तरीके से ऑर्गेनिक फार्मिंग जो कन्वर्ट कर देंगे, और इन्होंने देखिए ये गोल जो है 2015 में ही अचीव कर लिया था और ये इंडिया का ये पहला ऐसा स्टेट बन गया कि जो कि और ये पूरे तरीके से ऑर्गेनिक स्टेट बन गया। देखिए ऑर्गेनिक फार्मिंग का यहाँ पे मतलब होता है कि जैसे जो भी वो मेथड ऑफ क्रॉप करेंगे, जो भी क्रॉपिंग से जैसे कि वो जो भी फसल उगाएंगे यहाँ पे, तो उसमें जो है कोई भी फर्टिलाइजर या पेस्टिसाइड का, इसके अलावा जो जेनेटिकली मॉडिफाइड जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं तो इन सभी का जो यूजेज है वो नहीं करेंगे। और इसके अलावा जो वो क्या करेंगे यहाँ पे ट्रेडिशनल सिस्टम जो एग्रीकल्चर जो प्रैक्टिसेस होते हैं तो उनको वो फॉलो करेंगे। तो इस तरीके से सिक्किम जो है तो ये फर्स्ट ऑर्गेनिक स्टेट बन गया पूरी दुनिया में ही, इंडिया में ही नहीं पूरी दुनिया का ये पहला स्टेट ये बन चुका है। तो ये सब जो है आप लोग याद रखना। और इसके जितने भी फार्मलैंड है तो वो सारे जो है ऑर्गेनिक सर्टिफाइड हो चुके हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि the ozone depleting substance is. तो ओजोन डिप्लेटिंग सब्सटेंस ये कौन कौन से हैं? तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको ओजोन का जैसे कि ये क्या है और ये किस तरीके से है डिप्लेशन होती है इसकी, तो सबसे पहले आपको ये रीजन समझना होगा। तो देखिए जो ओजोन लेयर है तो ये जो स्ट्रेटोस्फीयर जो रीजन होता है तो उसके जो लोअर पार्ट होते हैं या फिर जो मिडिल पार्ट है इसके, तो उसमें मैक्सिमम पोर्शन जो होते हैं एग्जिस्ट होते हैं ओजोन लेयर का। और ये ऐसा लेयर है ओजोन लेयर जो कि हमें हार्मफुल रेडिएशन से, जो भी रेडिएशन सन से आते हैं तो उनसे हमें बचाती है, क्योंकि ये जो है उन सारे हार्मफुल रेडिएशंस को ये ऑब्जर्व कर लेती है। तो इस तरीके से ये एक ब्लैंकेट की तरह काम करती है। लेकिन देखिए अब क्या है कि रिसेंट जो जितने भी मॉडर्नाइजेशन हो रही है, जिसमें कि बहुत सारे बहुत सारे जो ऐसे केमिकल्स, हजार्डस केमिकल्स का यूज़ किए जा रहे हैं, जैसे पॉल्यूशन इंक्रीज हो रही है, तो उसके चलते क्या है कि जो ओजोन लेयर का जो परत है तो ये डिप्लेशन होते जा रही है। तो इसके पीछे बहुत सारे ऐसे हजार्डस केमिकल्स होते हैं जिनको कि हम लोग ओजोन डिप्लेटिंग सब्सटेंस बोलते हैं। तो ये सारे जितने भी ओजोन डिप्लेटिंग सब्सटेंस जो हैं तो ये वो केमिकल्स आपके हैं, जैसे कि यहाँ पे आपका एक क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गया, हेलोन्स हो गया, उसके बाद आपका जैसे कार्बन टेट्राक्लोराइड हो गया, मिथाइल क्लोरोफॉर्म हो गया, उसके अलावा जो हाइड्रो ब्रोमोफ्लोरोकार्बन्स है ये हो गए, इसके अलावा हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हो गए, इसके अलावा मिथाइल ब्रोमियाइड हो गया, और इसके अलावा जो ब्रोमो क्लोरोमीथेन है। तो ये सारे जो है ओजोन डिप्लेटिंग ये सब्सटेंस है, तो ये आप लोग याद रखना। अब यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन में आपसे दिया था कार्बन डाइऑक्साइड, तो कार्बन डाइऑक्साइड ये ओजोन डिप्लेटिंग सब्सटेंस तो है नहीं। इसके अलावा इसमें आपका देखिए दिया हुआ है क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, तो यही जो है आपका क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा। हालांकि और ऑप्शन आप इसमें देखिए, इसमें आपका दिया हुआ है हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, तो देखिए इसमें हाइड्रोफ्लोरोकार्बन है तो ये नहीं होता। इसमें क्या होता है आपका कि हाइड्रो ब्रोमोफ्लोरोकार्बन होता है। इसके अलावा एक आपका होता है हाइड्रोक्लोरो हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है। तो इसमें आप लोग ध्यान से देखना, इसमें आपको जैसे कि हाइड्रोफ्लोरोकार्बन आपका दिया हुआ था तो ये नहीं होता है ओजोन डिप्लेटिंग सब्सटेंस।
इसके अलावा जैसे अमोनिया है तो अमोनिया भी नहीं होता है। तो आपको इसमें ध्यान से देखना है कि ऑप्शन में दिया क्या क्या है। हालांकि ये जितना लिस्ट मैंने आपको दिया हुआ है तो यही आपका एग्जाम में पूछा था और यही जो है मेजर मेजर जो है ओजोन डिप्लेटिंग सब्सटेंस होते हैं जो कि ओजोन की परत को डिस्ट्रॉय करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the element with the highest electrical conductivity is. तो इसमें से आपको बताना है कौन सा एलिमेंट है जिसका इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी जो है वो हाईएस्ट होती है। तो ये आपका ऑप्शन पे भी डिपेंड करेगा। तो इसमें ऑप्शन में दिया हुआ है जर्मेनियम, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड। तो इसका देखिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सिल्वर हो जाएगा। तो सिल्वर जो है ये मोस्ट इलेक्ट्रिकल कंडक्टिव एलिमेंट है एमोंग जो भी आपका इसमें दिया हुआ, या फिर ये जो है बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है एमोंग ऑल the element जो अवेलेबल हैं। इसके अलावा देखिए इसका जो रिलेटिव जो थर्मल कंडक्टिविटी है तो ये भी ज़्यादा हाई होता है। अब यहाँ पे देखिए ये सीरीज आप लोग याद रखना, जैसे सबसे जो हाईएस्ट कंडक्टिविटी होता है इलेक्ट्रिकल का तो वो तो सिल्वर तो है, उसके बाद फिर कॉपर होता है, फिर गोल्ड और उसके बाद एल्यूमिनियम है। तो एटलीस्ट आप लोग टॉप टू या थ्री जो है आप लोग इतना याद रखना। और जो थर्मल कंडक्टिविटी के मामले में भी मामले में भी जो सिल्वर है ये उसमें भी ये हाईएस्ट पे आता है। तो यहाँ पे देखिए जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे तो ये पार्ट फाइव में जितने भी इंपॉर्टेंट थे तो वो हमने डिस्कस कर लिया है। और आपका ये जो सीरीज है इसी तरीके से आपका चलता रहेगा जब तक कि आपका एग्जाम जो है नहीं हो जाता है। वो चाहे आपका टू थाउजेंड नाइनटीन के जो वैकेंसी जैसे अभी आपकी आई थी पहले, तो इसका डेट अभी डिक्लेयर कर दिया गया है। तो एग्ज़ाम यदि आपका जैसे अभी होता है तो ये आप लोग उसके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। इसके अलावा जो अभी दो हज़ार बीस में भी जो वैकेंसी आई थी तो उनके लिए भी ये इंपॉर्टेंट रहेगा। और जो क्लास आपका होगा जिसमें कि हम आपको लेक्चर्स प्रोवाइड करेंगे जो अभी एग्ज़ाम होने वाला है, तो वो भी आप लोग ज़रूर देखना, वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल्स रहेगा, जिसमें हम लोग कवर करेंगे आपके इंग्लिश और जैसे आपका हिंदी है जो भी, वो आपका कंपलसरी पेपर तो नहीं है लेकिन पास करना है तो उसमें आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है आपको हम बता देंगे। इसके अलावे जो भी जनरल अवेयरनेस का जो पार्ट होंगे इंपॉर्टेंट तो वो भी हम आपका क्लास में करा देंगे। तो आप लोग से बस एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना और अपने फ्रेंड्स को भी बताइए कि यहाँ पे जो है क्लासेस चलाई जा रही है बीपीएससी असिस्टेंट इंजीनियर की, ताकि उनको भी मोटिव उनको भी बेनिफिट मिलेगा और हमें मोटिवेशन मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।